कर दो कि जरसा कि हमने कल की क्लासेश में देखा तब पिछली कप्छाओं में नजी अफवाद तंदर से पुछे गया को संकीक है चैनल पर नए है या पहली बर आए है तो जल्दी से जाईएगा वुडियो को सब्सक्राइब कर लिजिएगा लेटेश टैम पर लेटेश वुडियो अप्लोड की जाती है आज ये क्लास में बात करेंगे 36 गड़ की नदिया जिसमें आप पढ़ेंगे सोन नदी यानि की गंग नदी की सायक नदी प्रमुट सायक नदी ठीक है तो देखें यहाँ पर जैसी कि आप देख सकते हैं आपके इस्क्रीन पर दिखाई देरा होगा एक मैप दिखाई देर उमसे दिखाई है पर देख को कि और सब्सक्राटीय अफवाथकर इस depends के पाड़ उटे। बात करेंगे जो आपको नदी प्रहेंसे न कहौंगन के ऐती है झाणा गंगन नदी एक उतन दोद फ्रमुट सायक है आपका इसकी प्रमूप सायक नदी देखेंगे जा प्रमूप सायक नदी बताने वाला हूं उसमें तत्थ दो प्कूस्टन ऐसे ही देखने को मिल जाएगा देखें आंपका यह आपका सोन नदी अफवातन्तर की प्रमुख साहएग नदिया देखने वाले हैं जैसे कि आपकी स्क्रीट से दिखाई देरा होगा तो च्छति जड़ के उत्तर ढाल की ओर उत्तर की ओर बेहने वाली जो नदी है यह आपका यह नदी इसके बाद 36 आद के उततर इसके अठीक मिनदी अप्वाहत नंत्र मित जेख सकते हैं। ऑफ से बड़ा थंथर यादी आपों से था हूं plays?... आतीक तन्त्र है। जोड़ा अब अपरतिस्फ़ प्रतिसत चेरे बहुनित reasonably है। प्रतिसर चांटीज गड़ को जल प्रवाव होता है कितना प्रतिसर 13.6 प्रतिसर 36 गड़ में सोन नदी अपवारतंत्र इधर उत्तर की और बैती हुई चली जाती है तो सबसे पहले हम बात करें तो यह आपको यहां से बैती हुई चली जाएगे यह आपको कुन सी पहाड़ी है यह आप देख सकते हैं यह पहाड़ है इस नदा भी दिखाई दे रहा है यह पुरा पहाड़ी लागा है तो यहाँ पर जो सोन नदी अफ्वागतंत्र है यहां से आपकी निकलती है इनके प्रमुख साहएक नदी करनी है यहां पर तीन साहएक नदी है उसके पाद रेक् यहां से निखलती होए आपका सरगुजग की और, इस्ट निचे की और यह आपकी पहाडी च्छेतर, गिक है यह आपका पहाड़ी लाका है, जिसमें जोरी मतिरेंगर की पहाड़ी है, ठीक है वहां से आपके नीचे की और बहती हुए आती है कौन सी नदी रिहंद नदी तो चलिए हम प्रमुख सहायक नदी देखेंगे सबसे पहले सो नदी अफवात तंत्र का जिसमें प्रमुख सहायक नदी है आपका पहला बनास नदी उसके बाद है गोपाद नदी उसके बाद है पर नास नदी, ठीक है, नोट करते चली जाएगा, या फिर इसके इन सौट ले सकते हैं, दूसरा है आपका गोपद नदी, कौन सा है, गोपद नदी, ठीक है, पूरा क्लासेश देखेंगे, चतिस गड़ की नदिया से, जो आपके एक्जाम में बिल्कुल आते ही हैं, ठीक है हमने देखें, इसके बाद हम देखेंगे, सोन नदी, अफ़ाद तंतर के बाद, ब्रामणी नदी, उसके बाद नर्मदा नदी, ये तीनों अफ़ाद तंतर बच्चा हुआ है, ठीक है, आज ही क्लास में पूरा करा दूँगा, यहां से आपके एक से एक नंबर क्वेस्टन आएंगे, तो तीसरा आपको कौन सो हो जाएगा, नेउर नदी, कौन सो हो जाएगा, नेउर ठीक है, नेउर नदी, ठीक है, चांता हो जाएगा आपका रिहंद नदी, कौन सी रिहंद नदी, नोट करते चली जाएगा, आपकी इर्जाम में बिंकुल आता है प्रस्णा, प प्रमुक साहयक नदी है आपका सोर नदी आपको आतंतया है इसको नोट कलिनेगा ठीक है पहला आपका बनास नदी दूसरा है भप्रन नदी तीसरा है नेवर नदी चौनलर नदी चौनलर यह औपCmen अगर कल के क्लासेस आपने नहीं देखा है महादधी अपवार तंत्र को डिस्क्रिप्शन की नीचे लिंग में दिया गए जाके आप देख सकते हैं ठीक है बात करें तो यहां पर देखिए यहां पर देखिए जो यहां पर एक सूर्या नदी बैठी है सूर्या नदी नौट कली देगा है और आंसे आप सूर्या नदी बहुषी को आप देखिए शूर्या नदी भीक रहते ओने की पाडियाख से ए मृ टेखिए ठीक देख़ीं को बोपसलिए अनुसके कर mitä नुहां भीक निकल यहां पर यहां यह पहादी लिखा है वह आपने की पर प्रमुक्ट नदि में तिन प्रमुक्स साएक नदि है पहे ऐैं बनास नदि। दुसरा है बोप नदिckenह और तुसरा है रियन नदि estásra हो जाएगा यहाँ पर लिषया रियन नदि करें यहां पर ब्र्दानपुर जीले से एक और यहीं नीचे आपकर जस्पुर deeper जाएस शरबुजा यह आपकर रायगार इधर पोडबा यह इस पीजी का मतलब होता है गौरेला पिंट्रा मरवाई ठीक है जो कोरेला पेंट्रा मरवाही इधर की वर है यहां से और नदी निकलती है । इसकोहां से नदी धूर्तिक Emo Nation किं आज़े cmat नी झीदिट कर्ली तो इसको याद कर लेका प्रभू प्रमु किए सोब पांश टोपिक है इसको याद करते हो चलिएगा आपके उजा में एकने question आता है तो सबसे ज़्यादा question यहां से पूछा जाता है बनास नदी से, कनर नदी से और नेवर नदी से ठीक है इसमें साथ एक या दो नमबर का question पूछा गया था तो चलिए देखेंगे जैसे कि आपकी screen पर फिर से दीखाए जाए रहोगा जो बनास नदी है यह बनास नदी है आपका उद्गाम कहां से होता है मांज तोली की पहारी से मोट कलीजेगा कौन सी पहारी से मांज तोली की पहारी से ठीक है यह देखेंगे आप हैंपा मांज तोली मांज तोली, ठीक है, मांज तोली की पहारी से, कौनज पहारी से, मांज तोली की पहारी से, भरत पूर तस्रिल कोरिया, यह को कोरिया जिलाओ के है, भरत कोरिया पटी के भरत पूर तस्रिल से निकलती है, मांज तोली पहारी से, ठीक है, याद कर जिएगा, और जल प्रपात क के बारें देखते हैं गोपाद नदी है जो उद्गाम आपको सोनहत पठार से कौन सा उद्गाम आपको कौन सो हो जाएगा सोनहत सोनहत पठार इसको नोट कर लिजीगा सोनहत पठार से उद्गाम इस्थल की गया यह को कोर्या जीले से नोट कर लिजीगा कोर्या जीला से ठी यह माद्यप्रदेष אם 36 गर के मद्यप्रदेष के मद्यप्रदेस अवां चातिज गर इसको नोट के लिएगा मद्यप्रदेष jeśli 56 गर की बीच सीमा रेखा बनाती है क्कोनि नहुन नदी एक्जाम यी आप कि प्येस्टी प्रिबे पूचा गया है नेवल न्दी बारे में तीक है आप देखेंगे रिययम न्दी के बारे में जो आपके लिए मोट ही इंपोर्टेन है इस वर न्दी कि प्रभुख साहय Everywhere देखिए पिसकी सहाय के बादा। बात करें तो रिहार नदी उदगम को थ्फूरी अंगी क Unterstützung ढत hem सर्गुजना… यह आपको सर्गुजना ढिलाएं, यहां पर थ्फूरी मतिरिणा की पहाड़ी से होते हुए, यहां पर रिहार्दना थी प्रवाहित होती है ठीक है उत्तर दी सकी और से नीचे की और आती हुई नजाल आ रही है आप मैप में देख सकते हैं ठीक है अब ठोरी मतीरेंगा की वाड़ी होते हैं वे अमिकापूर से तासे सर्विदा जिले से बैठती है ठीक है अब विसर्जन की बारें बात करें तो रिहान नदी का जो विसर्जन होता है यह आपको सोन नदी ठीक है सोन नदी सोन नदी को किस नाम से जानते हैं गंगा नदी के अब दिखिए इसका पूरा डीटयल देखते जाएगा रिहान नदी के बारे में जो रिहान नदी एसके साइग नदी घुनघुटटा नदी, मोर्नी नदी, महान, सुर्या और बोविरी नदी जैसे कि मैं आपको यहां पर बता हूँ, एक सूर्या नदी हो गया है, आपको मोर्नी नदी हो गया है, उसी प्रकार, महान नदी, यह आपका हो जाएगा महान नदी, यहां से, यह इसके बाद मोर्नी नदी और यह आपका सूर्या नदी, ठीक है, तो इसको नोट करते चलिए यहां पर आप देख सकते हैं जल प्रपात ठीक है यहां पर किसके लिए हो गया है सो नदी यानि कि रिहान नदी के लिए मैं बता रहा हूं ठीक है जल प्रपात नोट कीजेगा रक्सगंडा जलप्रपाथ यह आपके इख्जाम में आया हुआ है रक्सगंडा जलप्रपाथ यह आपके इख्जाम में आया हुआ है रक्सगंडा जलप्रपाथ यह आपको कौन से जीले में स्थीथ है सूरजपूर यह सेकंड नमबर में ठीक है सूरजपूर जीले में इस् तो इसका परियोजना के बार हम देखेंगे, तो इसका परियोजना है, नोट के लिए देखा परियोजना, जो परियोजना है आपका, गोविंद वल्लब पंत जलासा है, ठीक है, क्या एगा, जो परियोजना है, आपका गोविंद वल्लब पंत जलासा है, ठीक है, क्या एगा, कि यहां तक आप लोग नोट कर लीजिएगा कि यहां तक आपने नोट कर लिए क्या देखे यह आपके प्येस्टी एक्जाम और व्यापा में पूछा गए जैसे होशार वारण हो गया है आपका कि यहां सब्सक्राइब कर लिए जो लोग इतने भी व्यापा में कोस्टन आते हैं यहां से आपके 36 दर समाज जाएंगे जो लोग तयारी करना चाहते हैं तो एक बर वीडियो को सब्सक्राइब कर लीजिए गर वीडियो पर लास तक जरूर देखना क्या पता ऐसे ही कोशन आ अधूर रही है नदी का वीशेव देखने वाल हैं जैसी के अब देख सकते हैं कि सहीक नदी पढ़ेज Neprukt नदी ठीक है शायक nadi अपको कोन सो हो जाएगा यह हो जायेगा गुन्गुटा नदी ठीक है गुन् गुट्टा इसको याद कल Evet इसके बाद होगा आपका Надी दर सूरिया नदी सूरिया नदी ठीक है अब देखें जल प्रपात पढ़ लिए थे पर्योजना भी पढ़ लिए थे या को भूबिंद वर्लब पंध जलासा विसस के बारें बात करें तो रिहन नदी सर्बुजा की जीवान रेखा यानि कि जो रिहन नदी है एक्जाम में पूछा लिया है तो यहां तक हो गया था अब इसके बाद हम परयोजना देखेंगे ठीक है कि पर यौजना में फॉशाना और ila कि और इस को नोडनेटा गया बोप सागर्वत पर योजना है कि आपके एक्जाम में फुचा गया है बेहुंच साथ September में ऐसे पूछ आप सर्बुजा की जेवान निठाकी से कहा जाता है तो आप पताएंगे रिहन नदी को कहा जाता है आपको PST और व्यापम के कोस्ता में हुआ है उसके बाद परियोजना जो रिहन नदी का परियोजना पर है तो आपको गोविंद वल्लपंध अपके एजिडियों के रिजाम में इसके बाद हम दिखेंगे जो रियन दभान, उत्तर्पदेस की मिरजापूल्धू अब बात करेंगे कनहार नदी, कौन से बचा है आपका कैनहार नदी ये आप बहुती प्रमुख सायक नदी है गंगा नदी की यानि कि गंगा निद्धी की प्रमुक्षायक नदी सोर नदी है और सोर नदी की प्रमुक्षायक नदी आपक करना नदी है यह आप लास्ट वाला पच्छा है उसके बाद हम ब्रह्मनी नदी देखेंगे इसके बाद नर्माना नदी देखने वाले है चलिए आप देखेंगे आपको कनानोट करते जाएगा कनानाओ लिए बहुत कभी इंपोने कोश्टवा में आते हैं कनानाओ को अधिक कजन कर आपको बखने बारें के बात करते हैं तो बहुत है धिकें मुत रिखैंगाए बाटााज्ण में कुछा लिखित बाखला लिख जाती है चोकिस को नोट का लेज़ेगा यानि कि कर दोड़ यानि कि खुढ़ पहा यानि कि जश्पूर stellar सहर इसको नोट का लीज़ेगा इसके वारगन बात करें कि विसर्जान, सोन नदी में तक जो बह रही है यह इसके नदी में प्रमूर ये जो स्रॉझान Sec unas इसके बारें बात करें कि सायक नदी और तटी इस्थल के बारें बात करते हैं जो इसका इस्थल होता है आपका इसको नोट किजिएगा आपके PSC और व्यापां के question में पुछा गया है ठीक है जो इसका इस्थल है आपका डीपाडी बलरामपूर ठीक है अब बात करते हैं यहां जो चनान नीचाल प्र ditthree जल प्रापश्ट इसका कंहन नधी का है या पृत्ट का जल्परापाप ठीक है जल्परपाथ आपकर चिमान नदी ठीक हीजनान नदी या पिग्साम से अ्प पीए सथी करेग्दा सुआ है जो जल्पराफाध पर चिनान नदी है कि एंप आग की शारक्षंट एक तीजाखन थीसगर के शारक्षंट सीवत इससे लिए या नदी आपके व्यापन हाना है को कुल लंबाई की बारे में बात करें तो 115 किलो मीटर 115 किलो मीटर इसकी है लंबाई ठीक है और जर्प्रबाद अर्विसस क्या है इसका इसके बाद अब यहां तक आप नोट कर लीजेगा इसके बाद हम ब्रह्माने ने जिसे कोश्चन देखेंगे